Hello everyone, welcome back to my channel Kriti fashion designer. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन बनाना बताएँगे। लंबाई अपने हिसाब से, लंबाई चौड़ाई साइज़ के हिसाब से रख लीजिएगा। शोल्डर लिया है छः इंच, आर्म होल भी लिया है छः इंच। गले की चौड़ाई तीन इंच लेते हुए इस तरह से साढ़े दस इंच पर लंबाई का निशान हमने लगा दिया है। अब इस तरह से हमें गले का निशान लगाना है। उसके बाद यहाँ से देखिए बढ़ाना है हमें आधा इंच से थोड़ा ज़्यादा बढ़ाते हुए नीचे की तरफ एक और निशान कर दिया है और दो इंच के नीचे पर गोलाई दे दी है। तो इस तरह से बना लेना है जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद कपड़े को लेना है, उस पर फैलाकर इसे रखना है। सीधी वाली तरफ हमने लाइनिंग वाले कपड़े को हमने फैला कर रखा है और जो बाहर से निशान किया है वहाँ से सिलाई लगानी है। इस तरह सिलाई लगा लिया है। उसके बाद देखिए इस तरह नीचे की तरफ से सिलाई, जहाँ से गोलाई का निशान किया है वहाँ से सिलाई लगा लेना है। तो ये हमने सिलाई लगा ली है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर देंगे। तो इस तरह से कट कर लेना है और पूरे पर हमें कट लगा लेना है। अब इसको पलट कर सीधा कर लेना है। उसके बाद पूरे गले पर सिलाई लगा देनी है। ये जो हमारा ये ब्लाउज का डिजाइन्स रहेगा थर्टी फोर साइज का रहेगा। आप अपने नाप के हिसाब से लंबाई चौड़ाई बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह गला हमारा तैयार हुआ। अब इस पर हमें डिजाइन्स तैयार करने के लिए इस तरह से पट्टी तैयार करनी है। तो ये पट्टियाँ तैयार कर ली। अब देखिए इस तरह से लगाएंगे, एक इंच बाहर करते हुए। यहाँ पर देखिए हमने लगभग तीन इंच की कट की है। एक इंच से बाहर करते हुए लगाना है। एक इंच से थोड़ा सा कम रहे, नहीं तो एक इंच करना है, क्योंकि गले की चौड़ाई भी हमने तीन इंच ली थी और आधा इंच और एक्स्ट्रा बढ़ाया था डिजाइंस के लिए। तो यहाँ पर पट्टी हमें लगभग एक इंच ही इसकी चौड़ाई लेते हुए इस तरह सिलाई लगानी है। अब पूरे गले पर हमें इसी तरह से लगाना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इस तरह से इसी तरह लगाते जाना है।
तो हमने पूरे गले पर लगा ली है। उसके बाद देखिए इस तरह लगाने के बाद अब हमें इस तरह से यहाँ पर धा, सुई में धागा डाल के लेना है और फर्स्ट वाली डिज़ाइंस पर धागे को पक्का करना है और फिर हमें इसमें मोती डालनी है और इस तरह से पट्टियों के बीच में मोतियाँ इस तरह लगानी है। एक एक करके इस तरह लगाते जाएंगे। जिस साइज़ की इस पर आएगी, जितना गैप देंगे उसी साइज़ की मोती भी लगानी होगी। तो इस तरह से लगा लेना है। एक बड़ी और एक छोटी करके लिया है क्योंकि एक में ये थोड़ा सा यहाँ पर ढीला रह जा रहा था। तो पूरे पर हमने ये मोतियाँ लगा ली है। अब दोनों प्लेट से इसका डाल देंगे। उसके बाद हमें इस तरह की डिज़ाइनें बनानी है। ये यहाँ पर ढाई इंच का चौकोर कपड़ा लेंगे, एक तरफ से इसको रोल करना है, उसके बाद इस तरह से पकड़ते हुए सिलाई लगानी है। फिर देखिए इस तरह से इन डिज़ाइनों को लगा दिया है। डबल सिलाई डाल देंगे इस पर। तो ये हमारा डिज़ाइंस इस तरह तैयार हुआ। अब हमें इस पर लटकन जो बनानी है उसे तैयार कर लेंगे। कपड़े की लटकन रखेंगे, इस पर भी देखिए यही डिज़ाइन लगाएंगे जो कि हमने नीचे की तरफ लगाई है। तो चार चार डिज़ाइनें लगा देंगे और इस तरह से लटकन बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये डिज़ाइन हमारा बन के तैयार हुआ। अब ये लटकन बना लेनी है, बाकी डिज़ाइन तैयार हुआ। अगर डिज़ाइन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिएगा। साथ में bell icon को भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी नया वीडियो लेकर आएँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।